नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rajeev Pandey और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यदि आपको stammering की प्रॉब्लम है और यदि आप अपने stammering को लेकर डेडिकेटेड हैं, अपने stammering को Overcome करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो पर आखिरी तक बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यदि आप अपना stammering को सही करना चाहते हैं तो आज मैं आपको तीन ऐसे स्टेप, तीन ऐसे टिप्स बताने वाला हूँ जिन टिप्स को फॉलो करके आप अपने stammering को सही कर सकते हैं। और जिन टिप्स को मैंने फॉलो किया है और अभी भी करता हूँ उसको आज मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों, जो मेरा सबसे पहला टिप्स है कि आपके अंदर stammering को Overcome करने का will power होना चाहिए, इच्छा शक्ति होना चाहिए कि मुझे अपना stammering को किसी भी हालत और हालात में सही करना है और इसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़ेगा तो मैं करूँगा, क्योंकि stammering हमारे लाइफ में हमारे सफलता का रुकावट है और जब तक मैं अपने stammering को सही नहीं करूँगा तब तक मैं लाइफ में सफल नहीं हो पाऊँगा। ये माइंडसेट आपको बनाना पड़ेगा, ये इच्छा शक्ति आपको अपने अंदर लाना पड़ेगा, तभी आप अपने stammering को सही कर सकते हैं। और आप बहुत सारे लोगों को देख सकते हैं, जब वे लोग अपना stammering को सही कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं। दोस्तों, जो मेरा दूसरा स्टेप है उसे कहते हैं स्ट्रॉन्ग माइंडसेट बनाना कि मैं अपना stammering को सही कर सकता हूँ। आपके अंदर ये आत्मविश्वास होना चाहिए कि मैं अपना stammering को सही कर सकता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने किया है। बराक ओबामा अमेरिका के राष्ट्रपति, उसको पहले stammering का प्रॉब्लम था और यदि वर्तमान में आप उसको देखिए कि वो ना केवल अपना stammering को सही किया बल्कि वो बड़े पद, वहाँ के सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रपति के पद पर गया। तो आप उसको देखकर मोटिवेट हो सकते हैं, अपना आत्मबल, आत्मशक्ति, स्ट्रॉन्ग माइंडसेट बना सकते हैं कि जब वो कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। और आप इंडिया में ही देख लीजिए, ऋतिक रोशन इतने बड़े स्टार हैं, वो पहले stammering करते थे। एक और एक्टर हैं, वॉइस आर्टिस्ट हैं, जिनका नाम है शरद केलकर, जो बाहुबली में वॉइस दिए थे, तो आप उनको देखकर बहुत मोटिवेट हो सकते हैं। और भी बहुत सारे लोग हैं जिनको हम देखकर मोटिवेट हो सकते हैं कि जब वे लोग कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं। ये आत्मविश्वास, आत्मबल, आत्मशक्ति आपके अंदर होना चाहिए। और जो मेरा तीसरा और सबसे आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट टिप्स है, ट्रिक है, स्टेप है, उसका नाम है आपको बेशरम बनना पड़ेगा। चाहे आप अपने दोस्तों के साथ बने, अपने परिवार के साथ बने, स्ट्रेंजर अननोन लोगों के साथ बने, आपको बेशरम बनना पड़ेगा। आपको उनके सामने जाकर बोलना पड़ेगा, चाहे आप stammering करें, हकलाएं, कुछ भी करें, क्योंकि जब तक आप वहाँ पर जाके उनको फेस नहीं कीजिएगा तब तक आपके अंदर का फियर, एंग्जाइटी दूर नहीं होगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा नहीं। और यदि आपका कॉन्फिडेंस, आपका फियर कम नहीं होगा तब तक आप अपने stammering को सही नहीं कर सकते हैं। तो वहाँ पर जा कर के आपको दो, चार, पाँच, दस, पचास लोगों के बीच आपको बोलना ही है, क्योंकि ये बेसिक है stammering को Overcome करने के लिए। और यदि आप इसको फेस कर लिए, आप लोगों को फेस कर लिए, तो आपके अंदर का जो फियर है, डर है, वो निकल जाएगा और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस डेवलप होगा कि मैं बोल सकता हूँ, मैं लोगों के बीच जा कर के और कुछ भी स्पीच, कुछ भी मैं बोल सकता हूँ। लोग यदि हम वहाँ पर पहले stammering करें, हकलाएँ, लोग हमको देखकर हंसेंगे, हमारा मजाक उड़ेगा, कुछ भी होगा, लेकिन हम जा कर के बोलेंगे। यदि आपके अंदर ये आत्मशक्ति, आत्मबल आ गया, यदि आप बेशरम बन गए, तो मानिए अपने stammering को सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट उस समय ही ख़त्म कर दीजिएगा। तो यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। और यदि आप हमसे कोई भी पर्सनल गाइड चाहते हैं, आप हमसे बात करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर है, कांटेक्ट कीजिए। धन्यवाद। THANKS FOR WATCHING.